अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मैं हूं आपका मेज़बान Hemraj Humrahi, आपका दोस्त, आपका होस्ट। एक मरतबा फिर आपके लिए लाया है एक बहुत ही खूबसूरत बहुत ही खूबसूरत वीडियो, एक बहुत ही खूबसूरत कंट्री का शेर, जिसका नाम आप जानकर, आप सुनकर भी बहुत ही खुश होंगे। उस मुल्क का नाम है Philippines. Philippines आप सब लोगों को पता ही है कि एशिया का एक बहुत ही बेहतरीन खूबसूरत मुल्क है। एशिया तो बहुत बड़ा कॉन्टिनेंट है जिसमें पार्ट किए गए हैं, जैसे जनूब एशिया, एशिया और इस तरीके से उसको डिवाइड किया गया है। तो साउथ एशिया में जिस तरीके से आप सबको लोगों को पता है कि इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, श्रीलंका और मालदीव आती है, इस तरीके से ये जो Philippines आता है ये साउथ और मशरकी एशिया में आता है। इसका मतलब है कि साउथ ईस्ट एशिया में आता है। साउथ ईस्ट एशिया में होने वाले मुल्कों का मैं आपको बता दूं, इंडोनेशिया, मलेशिया, सिंगापुर और Philippines. बाकी लोग, बाकी कंट्रीज़ बात ही हैं, मगर ये मेन है, तो इसमें आता है। तो Philippines की जोग्राफिकल जो पोजीशन है वो आपको मैं बताता चलूँ कि ये साउथ ईस्ट एशिया में आता है और ये पैसिफिक ओशियन में आता है। पैसिफिक के पैसिफिक ओशियन के ईस्टर्न किनारे पे ये आता है। और पैसिफिक ओशियन की मैं आपको बताता चलूँ, जो सब सबसे जो ज़्यादा गहराई है वो Philippines के बिल्कुल ही करीब है, बिल्कुल ही करीब है। और उस पॉइंट का नाम है Mariana Trench. Mariana Trench और Pacific ocean की सबसे ज़्यादा जो ऊंचाई है, ज़्यादा जो गहराई है वो Philippines के करीब है, मारियान ट्रेंच। Philippines का पूरा नाम है वो रिपब्लिक ऑफ Philippines है और कैपिटल सिटी है वो मनीला है। और उससे पहले जो कैपिटल सिटी हुआ करता था वो था क्यूजिन सिटी। क्यूजिन सिटी इस वक्त भी Philippines का सबसे बड़ा लार्जेस्ट सिटी है। क्यूजिन सिटी 1948 से लेकर 1976 तक Philippines का कैपिटल सिटी रहा। उसके बाद मनीला को किया गया। अब आप मैं आपको बताता चलूँ कि Philippines ने कब आपकी जो है ना फ्रीडम हासिल की। Philippines ने सबसे पहले स्पेन, जो यूरोप का एक कंट्रीज़ है स्पेन, जिसकी हिस्पानवी बोली है, उससे जून जून नाइन जून 1898 से आज़ादी थी। उसके बाद एक मरतबा फिर अमेरिका ने उस पर कब्ज़ा कर लिया और अमेरिका से जो आज़ादी हासिल की थी वो जुलाई फोर 1946 से इसने आज़ादी ली थी। इसका मतलब जो दुनिया के नक्शे पे Philippines एक मरतबा फिर नमूदार हुआ और उसका जो फ्रीडम, उसका जो इंडिपेंडेंट डे है वो जुलाई चार 1946 है। इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान से एक साल पहले आज़ाद हुआ था।
मैं आपको बताता चलूँ कि Philippines की जो जोग्राफिकल हैसियत है वो क्या है। दुनिया में जितने भी कॉन्टिनेंट है जो सबसे ज़्यादा आइलैंड से बने हुए हैं, उसमें पहले नंबर पे आता है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा जज़ायर है, आइलैंड है। उसके बाद जो दूसरा नंबर आता है वो Philippines का है। Philippines के कुल जज़ायर सात हज़ार छः सौ चालीस और इकतालीस भी बोलते हैं, चालीस और इकतालीस भी बोलते हैं, समथिंग इसके करीब है। चा सात हज़ार छः सौ चालीस आइलैंड से मिला हुआ एक मुल्क है और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत मुल्क है और जिसको तीन हिस्सों में तकसीम किया गया है, नॉर्दर्न से लेकर साउथर्न तक। सबसे ऊपर में जो हिस्सा आता है जोग्राफिकल एरिया में डिवाइड किया गया है, जैसे मलेशिया को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है, इस तरीके से Philippines को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है। Philippines के तीन जोग्राफिकल जो पार्ट है वो सबसे पहले जो नॉर्दर्न में आता है वो ल्यूजान है, उसके बाद बीच में जो आता है वो विसाया है और उसके बाद जो नीचे साउथर्न में आता है वो है मिंडानाओ। तो ये तीन पार्ट है और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है ल्यूजान, क्योंकि उसमें दो, दो Philippines की बड़ी सिटी जो एक पहले हुआ करता था क्यूजन सिटी और वो दूसरा अब है जो मनीला, वो दोनों ही क्यूज ल्यूजान जो आइलैंड है उस पर आती हैं। तो उन दोनों को मिलाकर क्यूजन और मनीला को मिलाकर मेट्रो मनीला हो जाता है और दुनिया का वो, वो बड़ा बड़े शहरों में उसका जो है ना शुमार होता है। जैसे टोक्यो जापान की कैपिटल सिटी, शंघाई चाइना का, कोलकाता और बम्बई इंडिया का और कराची पाकिस्तान का, इस तरीके से ये जो है ना Philippines का बड़ा बड़ा शहर कहलाता है। मैं आपको जोग्राफिकल हैसियत बताऊं, उसके साथ साथ उसके जो है नेबरहुड है वो भी बताऊं। एक बात आपको मैं बताता चलूं, जैसे श्रीलंका पूरा समुद्र में है, इस तरीके से मालदीव भी पूरा समुद्र में है, इस तरीके से ऑस्ट्रेलिया भी पूरा समुद्र में है, न्यूजीलैंड भी पूरा समुद्र में है, उसके बाद जापान भी पूरा समुद्र में है, ताइवान भी पूरा समुद्र में है। इस तरीके जितने भी समुद्र में मुल्क आती हैं वो Philippines भी इसी तरीके से पूरा समुद्र में मुल्क है। उसके उसका मतलब कि ज़मीन ही उसका कोई पाड़ेसरी नहीं है, लेकिन फिर भी समुद्र के पास तो कोई ना कोई पाड़ेसरी होगा। इस तरीके से पाड़ेसरी मैं आपको बताऊं और कौन कौन से सम, समुद्र उसके लगती है वो भी आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले हम आते हैं सबसे पहले हम आते हैं ईस्ट पार्ट में और सबसे पहले हम आते हैं ईस्ट में। तो ईस्ट में चलो भला हम पहले चलते हैं मगरब और ईस्ट में, और ईस्ट में आता है चाइना सी और उसके बाद आप सबको पता है चाइना और वियतनाम कंट्री भी आती हैं। और उसके बाद हम चलते हैं नॉर्थ में, नॉर्थ में और नॉर्थ में जो आता है वो Taiwan, China, South Korea, Japan, उसके बाद ईस्ट चाइना सी और फिर जो हम चलते हैं हम चल, चलते हैं ईस्ट में। ईस्ट ईस्ट में आता है Philippines सी, उसके बाद जो उससे आगे हम जाएंगे तो पैसिफिक समुद्र आता है और उससे भी आगे अगर हम जाएंगे तो उत्तर अमेरिका कॉन्टिनेंट का मुल्क कंट्री मैक्सिको आएगा। तो इसके बाद हम चलते हैं साउथ में, तो Philippines के साउथ में है सेलेबिस सी, उसके बाद इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनाई की कंट्रीज़ आती हैं। और आप लोगों को बताऊं इसके बीच में सोलो सी भी आता है, वो पालवान और मिडा मिडाओ जो आइलैंड है उसके बीच में आता है सोलो सी। वो ऐसे स्पेशली समझिए कि वो Philippines का ही समुद्र है। जैसे मैंने आपको बताया कि क्यूजन सिटी सबसे बड़ा है, लेकिन मनीला जो इसकी जो है कैपिटल सिटी है, तो पहले नंबर पे क्यूजन सिटी आता है, उसके बाद जो है ना वो दखन Philippines का डाउ सिटी आता है, दूसरे नंबर पे बड़ा शहर। उसके बाद हम आपको बताता चलूँ कि कैलोकोन, डाओ, सीबू, जेम्ब्रुक, तेमलियो, पॉसिंग, मोरोपियो, क्विजन सिटी, ये सबसे बड़े शहरों में आते हैं। और हमारे जो दोस्त जहाँ रहते हैं Philippines में, उस सिटी के हम नाम बताता चलूँ आपको। हमारे दोस्त इधर सिटी में रहते हैं, जैसे पालवान, क्विजन, ल्यूजन, डाओ, निग्रोस, मिडाराओ और सीबू। और आपको बताता चलूँ कि समर आइलैंड Philippines का दूर ईस्ट में है, इसका मतलब है कि कोने पे है, ईस्ट कोने पे जो आता है वो समर आइलैंड है, बहुत ही खूबसूरत आइलैंड है। सीबू सिटी बहुत ही खूबसूरत सिटी है। हो जाए कुछ पॉपुलेशन की बात, पॉपुलेशन जो Philippines की है वो वन ज़ीरो सेवन, एक सौ सात पॉइंट टू मिलियन है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी पॉपुलेशन है और ये दुनिया में बारहवें नंबर पे पॉपुलेशन के हिसाब से आता है। एरिया इसका है एक एक पाँच हज़ार स्क्वायर फुट, एक लाख पंद्रह हज़ार स्क्वायर मिलियन है सॉरी। और ल्यूजान ल्यूजान सबसे बड़ा आइलैंड है इस कंट्री का और पॉपुलेशन के हिसाब से भी सबसे बड़ा है। Fifty two point five five जो परसेंटेज है वो Philippines की पॉपुलेशन जो है ल्यूजान पे है। और ल्यूजान आपको बताता चलूँ कि दुनिया का चौदहवां बड़ा जो है वो आइलैंड है। सबको बताया कि ऑस्ट्रेलिया सबसे बड़ा जो है दुनिया में आता है, उसके बाद ग्रीनलैंड दूसरे नंबर पे आता है आइलैंड, तो ये चौदहवें नंबर पे आता है वो ल्यूजान है। और आपको बताता चलूँ कि Philippines की जो करेंसी है वो फिलिपाइनी पैसो है, वो पाकिस्तानी रुपए के बराबर में तीन पॉइंट फोर्टी फाइव, माने एक फिलिपाइनों के तीन पॉइंट फोर्टी फाइव पाकिस्तानी मिल जाते हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Philippines की करेंसी भी हमारे पाकिस्तान से स्ट्रांग है। और इसका जो वक्त है वो दुनिया के वक्त के मुताबिक प्लस एट है। ये हुआ कि हमारे पाकिस्तान से तीन घंटे आगे है। Philippines की बहुत।